Bochahan उपचुनाव के परिणाम ने भाजपा में अंतरकलह शुरू कर दिया है। देखिए, सबसे पहला और तीखा प्रतिक्रिया जो है वो भाजपा के पूर्व उप मुख्यमंत्री रहे बिहार के सुशील कुमार मोदी के द्वारा आई है। सुशील कुमार मोदी ने इस बात को स्पष्ट किया है कि सिर्फ Bochahan उपचुनाव में ये बात जो बार बार कहा जा रहा है कि भूमिहार वोटर खिसके हैं, दरअसल ये बात सही नहीं है। सिर्फ भूमिहार वोटर ही नहीं बल्कि जो अति पिछड़ा समाज का वोट है वो भी भाजपा से अब खपा चल रहा है। यही कारण है कि Bochahan उपचुनाव के परिणाम में बेबी कुमारी जो है वो इतने भारी मतों से हारी हैं। करीब छत्तीस हजार के आसपास का अंतर रहा है अमर पासवान और बेबी कुमारी के वोट के बीच। अब देखिए, इसे लेकर ये बड़ा हमला माना जा रहा है भाजपा नेताओं के ऊपर। सुशील कुमार मोदी ने यह बात भी स्पष्ट किया है कि 2024 के लोकसभा चुनाव और 2025 के बिहार विधानसभा चुनाव के पहले BJP को इस पर समीक्षा करनी होगी ताकि उनका जो कैडर वोट है, जो उनके पारंपरिक परंपरागत वोटर रहे हैं बिहार में, वो उनसे खफा ना हो। इसमें खासकर उन्होंने बल दिया है अति पिछड़ा समाज के वोटर्स के ऊपर। साथ ही साथ पासवान वोटर हुए, सहनी वोटर यानी मल्लाह वोटर जो होते हैं, भूमिहार वोटर, इन सभी लोगों के ऊपर सुशील कुमार मोदी ने यह टिप्पणी की है। तो दरअसल सुशील कुमार मोदी ने अपने ट्विटर पर अपनी बात रखी है। उन्होंने लिखा है कि Bochahan विधानसभा क्षेत्र की एक एक पंचायत में nda के विधायकों और मंत्रियों ने संपर्क किया था, पूरी ताकत लगाई गई थी, इसके बावजूद भी अति पिछड़ा और सवर्ण समाज के एक वर्ग का वोट खिसक गया है। सुशील कुमार मोदी ने कहा है कि बिहार विधान परिषद के 24 सीटों पर हुए चुनाव में nda को 10 सीटों का नुकसान और फिर विधानसभा के Bochahan उपचुनाव में nda उम्मीदवार का छत्तीस हजार मतों के अंतर से पराजित होना गहन आत्मचिंतन का विषय है। उन्होंने उम्मीद जताई है कि nda नेतृत्व इसकी समीक्षा करेगी ताकि सारी कमियां दूर हो सके। अब देखिए, सीधे तरीके से सुशील कुमार मोदी ने कहा है कि nda में तालमेल की कमी है, यानी जो दो मुख्य पार्टियां हैं, जनता दल यूनाइटेड और भारतीय जनता पार्टी, इनके नेताओं के बीच तालमेल की कमी है, जिसका परिणाम विधान परिषद के चुनाव परिणाम में देखने को मिला और साथ ही साथ Bochahan विधानसभा सीट का परिणाम भी इसी बात का संकेत देता है। सुशील कुमार मोदी ने कहा है कि Bochahan ही नहीं बल्कि उससे पहले विधान परिषद की 24 सीटों पर हुए चुनाव में भी nda में तालमेल नहीं दिखा है। ट्विटर पर उन्होंने लिखा कि बिहार विधान परिषद की 24 सीटों पर चुनाव और विधानसभा की Bochahan सीट पर उपचुनाव में nda के घटक दलों के बीच 2019 जैसा तालमेल क्यों नहीं रहा। सुशील कुमार मोदी ने लिखा है कि 2019 के लोकसभा चुनाव में nda के घटक दलों के बीच बेहतर तालमेल था, इसीलिए nda को 40 में उनचालीस सीटों पर जीत हासिल हुई थी। लेकिन अब वह तालमेल जो है वह गड़बड़ाता हुआ दिख रहा है और इसी का परिणाम अब बिहार nda जो है वो भुगत रहा है। विधान परिषद का चुनाव हो, Bochahan विधानसभा उपचुनाव हो सभी जगहों पर हार का मुंह देखना पड़ रहा है nda को। अब ऐसे में सवाल यह भी उठने लगा है कि क्या jdu के नेताओं की भाषा बोल रहे हैं सुशील कुमार मोदी? जी हां, सुशील कुमार मोदी के ये बयान इशारे में ही सही BJP के नेतृत्व को कटघरे में खड़े करने वाला है। मोदी ने अपने ट्वीट में खुलकर कहा है कि नीतीश कुमार के नेतृत्व वाली सरकार समाज के सभी वर्गों के लिए बेहतर काम कर रही है, फिर भी BJP का Bochahan में वोट नहीं मिला। वे 2019 के लोकसभा चुनाव का जिक्र भी कर रहे हैं। तो कई तरह के मामलों को उठाया गया है बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी के द्वारा। पूर्व में भी ये देखा गया है कि सुशील कुमार मोदी जो है वो नीतीश कुमार के पक्ष में ही बयान देते आए हों, भले ही वो भाजपा से आते हैं, भले ही वो संघ से आते हैं, भले ही वो बिहार में भाजपा कोटे से पूर्व उप मुख्यमंत्री रह चुके हों, लेकिन नीतीश प्रेम जो है सुशील कुमार मोदी का वो बार-बार दिखने लगता है। और इस बार फिर से उन्होंने अपने ट्विटर के माध्यम से अपना जो पक्ष है, जो अपना मत है, वो उन्होंने रखा है कि बिहार nda में तालमेल की कमी है और अगर ये तालमेल सही नहीं होता है तो आने वाले लोकसभा चुनाव और आगामी 2025 का विधानसभा चुनाव में बिहार में nda को हार का फिर से मुंह देखना पड़ जा सकता है। फिलहाल इस खबर में इतना ही है। वीडियो आप The India Top पर देख रहे थे। मेरा नाम उदीप तारियन है। बहुत बहुत शुक्रिया।